कहिए कैसे हैं आप? बच्चों को ना सिखाएं ये बातें। बच्चों का मन पता है कैसा होता है, जैसे स्पंज होती है ना, स्पंज स्पंज पानी को सोख लेती है, है ना, ठीक वैसे ही जो बच्चों का मन होता है ना, वो बातों को अपने अंदर ले लेता है, आत्मसात कर लेता है। मतलब जो बातें हो रही है ना उनको अपने अंदर। अब देखिए बातें अगर अच्छी हैं तो उनकी लाइफ अच्छी होगी, सिंपल सी बात है। और अगर बातें नेगेटिव हैं तो उनकी लाइफ पर बहुत ज़्यादा गलत असर डालेंगी। तो जो हम उनको सिखा रहे हैं या जो वो सीख रहे हैं ना, उस बारे में हमको बहुत ज़्यादा केयरफुल होने की ज़रूरत है, बहुत बहुत और बहुत ज़्यादा। क्योंकि ये जो मन में एक बार बैठ गई और वो भी गलत बात, तो वो लंबे समय तक जाए। देखिए निकाले नहीं निकलेगी ये बातें, मतलब अंदर घर कर जाती है ना, जैसे हम बोलते हैं ना बातें अंदर घर कर गई, वो चीज़ें हो जाती हैं फिर। तो वो सिचुएशन आए ना, उसके लिए हमें कुछ बातों का ध्यान रखना है। हमें बच्चों को नहीं सिखानी है कुछ बातें जो हम आम तौर पर जाने अनजाने कर जाते हैं। और इस बारे में मैं आज आपको बता रही हूँ दस बातें। सबसे पहली बात, बच्चों को ये ना सिखाएं कि जब वो चाहेंगे, जो वो चाहेंगे उनको मिल जाएगा। आम तौर पर पेरेंट्स ऐसे ही करते हैं ना, थोड़ा बहुत पैम्पर करते हैं कि भाई हाँ बच्चे के दिल में कोई बात है हम उसको पूरी कर दें, भाई हमारा बच्चा है, इसको क्यों हम कोई तकलीफ दें, क्यों इसको हम इसका मन ख़राब करें, मन उदास करें, हम दिला देते हैं। तो ये चीज़ सही नहीं है। हाँ अगर चीज़ ज़रूरत की है, ज़रूरी भी है, फिर तो सोचना ही नहीं चाहिए, फिर तो दिला देनी चाहिए, तुरंत दिला देनी चाहिए। पर अगर बच्चा देखा देखी कर रहा है या उसके पास उस तरह की बहुत सारी चीज़ें हैं फिर भी जिद किए जा रहा है, फिर उसको समझाना चाहिए। जैसे बच्चे का एक दोस्त है, उसके पास गिटार है। गिटार उसके पास इसलिए है क्योंकि उसको बजाना आता है गिटार, पर ये बच्चा जिद कर रहा है कि मुझे दिलाओ, उसको आता ही नहीं है। तो बजाय गिटार दिलाने के पेरेंट्स ये कह सकते हैं कि भाई आपका जिस चीज़ में इंटरेस्ट है आप वो लो। भाई क्रिकेट में इंटरेस्ट है तो आप बैट बॉल ले लो, है ना, कुछ और चीज़ ले लो, या ड्राइंग में इंटरेस्ट है तो आप कलर्स ले लो। इस चीज़ को गिटार लेके क्या करोगे भाई? अगर आप सोच रहे हो कि मैं सीखना है मेरे को, फिर कोई दिक्कत नहीं है, फिर आप लो, बिल्कुल लो, अच्छी बात है। पर सिर्फ उसने लिया है, उसकी देखा देखी आप ले रहे हो, ये गलत है। देखिए बच्चों की हर डिमांड पूरी करते रहेंगे ना तो वो बिगड़ जाते हैं। और अगर किसी बार हम नहीं भी कर पाए पूरी, जैसे मान लीजिए हम हर बार किए जा रहे हैं किए जा रहे हैं, किसी भी वजह से हम डिमांड पूरी नहीं कर पाए, तो बच्चे बहुत एग्रेसिव हो जाते हैं। फिर हम बोलते हैं ना कि क्या है, समझते नहीं हो, अकल नहीं है, फिर हम इस तरह से ओवर रिएक्ट कर जाते हैं। तो क्यों ना हम पहले से ही बच्चों को सिखा दें कि अगर कोई चीज़ बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, आपके ज़रूरत की है, फिर ज़रूर आएगी, पैसे वेस्ट ऐसे नहीं करने, ये चीज़ सिखानी है।
क्लियर? अब आती है दूसरी बात, बच्चों को ये ना सिखाएं कि मार्क्स, ग्रेड्स ही सब कुछ है। मतलब फुल मार्क्स आने चाहिए या अब अब 90% आने चाहिए। जैसे बच्चा बता रहा है कि मेरे 95% मार्क्स आए, तो अच्छा जिसने टॉप किया उसके कितने हैं, मतलब एकदम से पेरेंट्स को ये लगता है कि ये फर्स्ट क्यों नहीं आया, इसके हाईएस्ट मार्क्स क्यों नहीं आए। तो बजाय इस चीज़ पर बार बार जोर देने के ना, इस चीज़ पर जोर देना है कि बच्चा उसको समझे। मतलब ये नहीं है कि रट्टा लगा ले कि बस लर्न करना है, अभी फुल मार्क्स लेने हैं तो किसी भी तरह से रट्टा लगा लो। या कई बार तो पेरेंट्स इस हद तक भी चले जाते हैं कि चीटिंग भी करने से बच्चों को मना नहीं करते, मतलब उनको अच्छा लगता है। क्यों अच्छा लगता है? क्योंकि मार्क्स तो पूरे आएंगे। तो देखिए लाइफ में नॉलेज काम आएगी, मार्क्स काम नहीं आएंगे। तो कोशिश ये करनी है कि ना हम समझाएं उनको, मतलब जैसे स्कूल में जाकर टीचर से बात करें कि आपने इनको समझाना है, अच्छे से समझाना है, बच्चा समझा नहीं है। या प्रैक्टिकली, या जैसे किसी की वीडियो देखकर, कई बार होता है ना वीडियो से हमें अच्छी तरह से कोई चीज़ समझ आ जाती है। या फिर प्रैक्टिकली जैसे मान लीजिए प्लांट्स की और सीड्स की बात है, भाई वो ऐसे देख के लर्न नहीं हो रहा, तो जहाँ पर लगे हुए हैं प्लांट, जैसे नर्सरी है वहाँ पर तरह तरह के प्लांट्स हैं, वहाँ सिखा सकते हैं अभी ये इस तरह का पेड़ होता है, ये इस तरह का पेड़ होता है, यहाँ पे ऐसे फल लगते हैं, बहुत फ़र्क पड़ता है। प्रैक्टिकली जितना हम ज्ञान देंगे ना वो ज़्यादा ज़रूरी है। तो ये चीज़ समझने वाली है कि लाइफ में सिर्फ मार्क्स से काम नहीं आएंगे, समझदारी से काम लेना है। समझ आ गई ना फिर वो लाइफ लॉन्ग चीज़ नहीं भूलेगी, इसलिए समझना ज़्यादा ज़रूरी है। अब आती है तीसरी बात, बच्चों को ये ना सिखाएं कि बार बार पूछना गलत है, कुछ बताना गलत है। अब जैसे कि बहुत सारे क्वेश्चंस होते हैं बच्चों के मन में, बहुत सारे क्वेश्चंस होते हैं, फिर पेरेंट्स क्या करते हैं, टोक देते हैं, अरे बाद में, अभी मैं बिजी हूँ, खुद आता नहीं है कई बारी, मुझे नहीं पता, अरे क्या फालतू की बात पूछ रहा है, चल हट मेरे को काम करने दे, मतलब इस तरह से अवॉइड करते हैं। या कोई स्कूल में बात हुई, बच्चे के साथ हुई या बच्चे के दोस्त के साथ हुई, वो बता रहा है, बहुत एक्साइटेड होके बता रहा है, आज पता क्या हुआ, सुनो ना सुनो ना, अरे बाद में बताना, बाद में करेंगे बात, मतलब इस तरह से अवॉइड करते हैं। तो इससे क्या होता है, जब हम बच्चों की बातों पे ध्यान नहीं देते या बच्चे जो पूछते हैं उसको अवॉइड करते हैं, उससे ये होता है कि बच्चे शेयर करना ही बंद कर देते हैं, बच्चे बात करना ही बंद कर देते हैं। मतलब जहाँ इतनी एक्साइटमेंट से आते थे अपने पेरेंट्स को बताएंगे, अपनी मम्मी को बताएंगे, आज ये हुआ आज ये हुआ, वो सुनते ही नहीं है। तो बच्चे इंटरेस्ट लेना, मतलब अपने पेरेंट्स के साथ बैठना, बात करना बंद कर देते हैं, क्योंकि उनको इंटरेस्ट ही नहीं है, इसलिए वो शेयर ही नहीं करते।
और उससे क्या होगा, जब शेयर ही नहीं करेंगे, कहीं और शेयर करेंगे, तो उनका पेरेंट्स के साथ अपने बच, मतलब बच्चों का पेरेंट्स के साथ बैठने का, बात करने का इंटरेस्ट ख़त्म होता जाएगा। तो इसलिए करना क्या है, खुद बैठना है बच्चों के साथ, खुद पूछना है, स्कूल से आ रहे हैं, खेल के आ रहे हैं, हाँ आज क्या क्या हुआ बताओ तो। और जो वो बात बता रहे हैं, सिवाय मतलब हाँ हूँ करने के, अच्छा अच्छा ठीक है, मतलब इस तरह से करने के, क्वेश्चंस पूछने, अच्छा ऐसा हुआ था, मतलब उनकी बातों में इंटरेस्ट लेना है। और जैसे कोई अजीबो गरीब सवाल पूछ लेते हैं ना बच्चे, मतलब बड़े अजीब से भी, इसका आंसर कहाँ से दें, तो गूगल पे सर्च कर सकते हैं या उनको बोल सकते हैं अच्छा इसके बारे में मुझे नहीं पता, मैं कल बताऊंगी। मतलब ऐसे नहीं है कि अवॉइड करना, अवॉइड करने से बात ख़त्म नहीं होती। फिर बच्चा जो है वो दूसरे बच्चों से पूछेगा, फिर कुछ गलत चीज़ समझेगा, कुछ गलत चीज़ सीखेगा, उसका क्या फ़ायदा है। क्लियर हो रही है आपको ये बातें? बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। देखिए पेरेंट्स तो, सभी पेरेंट्स यही चाहते हैं ना कि बच्चे बहुत अच्छे बने, समझदार बने, इंटेलिजेंट बने, तो उसके लिए थोड़ा सा टाइम स्पेंड करना ज़रूरी है। समझना, मतलब उनकी जो फीलिंग्स है उसको समझना, बच्चों की साइकोलॉजी को समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब आती है चौथी बात, बच्चों को ये ना सिखाएं कि गलती की है तो सज़ा तो मिलेगी मिलेगी। मतलब कोई भी ऐसी बात हो गई, कोई भी गलती हो गई तो मारना, पीटना, गुस्सा करना, उसके हाथ से चीज़ें छीन लेना बहुत गलत बात है। अब जैसे मान लीजिए बच्चा मोबाइल पर वीडियो गेम खेल रहा है, ठीक है, और खेलते खेलते उसके हाथ से मोबाइल गिर गया, एकदम से मतलब चिल्ला पड़े पेरेंट्स, एकदम से चिल्ला पड़े, ये क्या कर दिया, अकल नहीं है, उसके उसको ना दो चांटे मार दिए और खबरदार ये जो मोबाइल है ना, मोबाइल इसने बिगाड़ रखा है, खबरदार जो इसको आगे से हाथ लगाया, जा अपने कमरे में चला जा, खबरदार जो अब थोड़ी देर मुंह दिखाया वहीं पर रह, सो जा जाके। मतलब बहुत गुस्सा, बहुत गुस्सा। तो ना बच्चा इस तरह की बात सुन के ना एकदम से सहम जाता है, उसको लगता है पता नहीं मैंने क्या कर दिया, कितनी बड़ी गलती कर दी। तो ऐसे में अगर इस तरह से हुआ, देखिए गलती किससे नहीं होती, क्या आपसे नहीं होती? क्या पेरेंट्स बहुत महान हैं, कभी उन्होंने गलती नहीं की? तो गलती होती है, ये थोड़ी ना कि डांटना, मारना, पीटना, चीज़ें छीन लेना। अरे आप उनको प्यार से समझाइए कि ये इस तरह से हुआ है, ये आगे से ना हो। होती हैं गलतियाँ, एक्सेप्ट कर लीजिए उसको, बच्चे को प्यार से समझाइए। देखिए ये जो है ना, इसका सबसे बड़ा नुकसान क्या होगा मारपीट का, कि जो बच्चा है ना बहुत क्रिएटिव होता है। हर बच्चा मतलब बहुत सारी चीज़ें उसके बाल मन में, उसके मन में चलती रहती हैं, बहुत क्रिएटिव होता है वो।
तो अगर हम इस तरह से उसके दिमाग पर ब्रेक लगा देंगे, मतलब उसके मन में ना डर बैठ जाएगा कि अगर मैंने ये किया और ये हो गया, मतलब वो नेगेटिव बातें पहले सोचने लगेगा, भाई मैं ये काम कर रहा हूँ, ये हो गया तो क्या होगा, फिर मेरी पिटाई होगी, फिर सब गुस्सा करेंगे, मारेंगे, तो मैं करता ही नहीं। वो करना ही बंद कर देगा, वो नई चीज़ें सीखना ही बंद कर देगा। सोच रहे हैं आप कैसे होगी उसकी ग्रोथ? मतलब एक तरफ सब बच्चे, सब बच्चे जो हैं, उसके दोस्त, उसका फ्रेंड सर्कल, सबको मोबाइल चलाना आता है बढ़िया तरीके से, इस तरह से करते हैं, इस तरह से करते हैं, मतलब बिल्कुल टेक्निक, उनको लेटेस्ट टेक्निक पता है। आपके बच्चे को पता ही नहीं है। क्यों नहीं पता? क्योंकि आपने दिया ही नहीं उसको मोबाइल। हर समय गुस्सा, हर समय डांट, हर समय मारना, तो वो इतना डर गया, इतना सहम गया, वो मोबाइल हाथ में लेता ही नहीं है। उसको डर लगने लगता है कि पता नहीं अब टूट गया, अब गिर गया, तो अब क्या होगा मेरे साथ। तो बहुत ज़रूरी है बच्चों को प्यार से समझाना, आराम से समझाना, इस तरह से नहीं करना, और ठीक हो जाते हैं। हमारे मन में ना एक ऐसे बात बैठी हुई है कि नहीं, पिटाई के बिना तो बच्चे सुधरते ही नहीं है। ये गलत धारणा है। अब आती है पांचवी बात, बच्चों को ये ना सिखाएं कि हर समय बिजी रहना चाहिए, बिजी बिजी बिजी, मतलब खाली तो रहना ही नहीं चाहिए। देखिए हम पेरेंट्स क्या करते हैं, बच्चों की ना शेड्यूल एकदम टाइट होती है, जैम पैक होती है ना, जैसे कि सुबह उठे, उठते सारे स्कूल, उसके बाद ट्यूशन, उसके बाद हॉबी क्लास, फिर ट्यूशन, फिर होमवर्क, मतलब टाइम ही नहीं मिलता उनको। देखिए जैसे जो बच्चों की रूटीन है, पढ़ाई ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है, इसमें कोई शक नहीं है, है ना, पर कुछ टाइम तो उनको मी टाइम होना चाहिए जिसमें वो कुछ कर सके, कुछ भी इंजॉय कर सके, एंटरटेन कर सके खुद को। जैसे कि एक टाइम टेबल बना दिया कि दो घंटे स्कूल से आने के बाद, जैसे चार से पाँच या चार से छः आपने स्टडी करनी है, छः से सात का टाइम है ना, वो फ्री हो आप, कुछ भी करो। अच्छा उसमें भी अपनी डालेंगे कि इस समय से इस समय तक ये करो, इस समय से इस समय तक ये करना है, मतलब इस आधा घंटा ये करना है, इस आधा घंटा ये मत करिए। उसको अपने हिसाब से भी, आपकी मर्जी आप टीवी देखो, आपकी मर्जी आप सो जाओ, आपकी मर्जी आप खेलने जाओ, जो आपका मन है, देखो वो क्या करता है। मतलब उसको पूरी छूट दीजिए। मतलब एक घंटा पढ़ाई बहुत ज़रूरी है, नो डाउट, पढ़ाई करने दीजिए, उसके बाद जो एक घंटा है उसको रिलैक्स करने दीजिए, वो किस ढंग से लेता है। भाई वो अपनी कोई हॉबी परस्यू कर रहा है, जो उसको हॉबी अच्छी लगती है, उसको सोना अच्छा लगता है, उसको टीवी देखना अच्छा लगता है, खेलना अच्छा लगता है, उसको करने दीजिए। देखिए हर चीज़ को उसके ऊपर थोपेंगे ना हम, तो जब वो बड़ा होगा ना, वो खुद डिसीजन ही नहीं ले पाएगा कोई भी, मतलब बहुत डिपेंडेंट हो जाएगा कि पेरेंट्स ही बताएंगे कि मुझे क्या करना है। अपनी लाइफ है उसकी और उसमें वो डिसीजन ही नहीं ले पाएगा, मतलब बैठा रह जाएगा कि मुझे तो पता नहीं मुझे करना क्या है। तो करने दीजिए, उसकी अपनी सोच को चलने दीजिए, वो क्या सोचता है, वो क्या करना चाहता है, उसको करने दीजिए।
इसी से पता लगती हैं कुछ बातें, इसी से पता लगती हैं किस चीज़ में इंटरेस्ट है, किस चीज़ में उसकी क्रिएटिविटी है ज़्यादा, बहुत फ़र्क पड़ता है। अब आती है छठी बात, बच्चे को ये नहीं सिखाना कि अपनी चीज़ें शेयर करना बहुत ज़रूरी होता है। करनी चाहिए, जो आपकी चीज़ें हैं, जो आपकी अपनी पर्सनल चीज़ें हैं, उसको शेयर करना चाहिए। देखिए, एक तरफ तो हम बोलते हैं शेयरिंग is caring, है ना, शेयर करना चाहिए, पर कई बार क्या होता है कि ना हमें थोड़ा सा बच्चों के मन को समझना चाहिए। आ, मतलब जैसे कि एक घर में गेस्ट आ गए, गेस्ट के साथ एक बच्चा भी आया है, तो पेरेंट्स क्या कह रहे हैं, अपने बच्चों को बोल रहे हैं कि ले जाओ अपने रूम में, अपने वीडियो गेम के साथ खेलो। अच्छा, जो बच्चा है ना, अपने मान लीजिए एक वीडियो गेम है, उसको लेके ना बहुत ज़्यादा पॉजेसिव है, मतलब किसी को हाथ भी नहीं लगाने देता वो। और ऐसे में पेरेंट्स उन गेस्ट के सामने बोल रहे हैं कि हाँ खेलो जाके। अब बच्चा नहीं हाथ लगाने दे रहा उसको, तो वो बोल रहा है कि नहीं ये तो नहीं खेल रहा है, मुझे नहीं खेलने दे रहा है ये। तो पेरेंट्स उन्हीं के सामने बच्चों को डांटना शुरू कर देते हैं, इवन बच्चों को मारना शुरू कर देते हैं, क्यों नहीं दे रहे, दो देना चाहिए, ये क्या मतलब है। तो ना थोड़ा सा संयम रखिए। आप ये देखिए, जैसे अगर मैं मदर से बात करूं, कोई मान लीजिए आपकी साड़ी है, मान लीजिए है ना, कोई पड़ोसन आती है, बोलती है मेरे को एक दिन के लिए दे दो, मेरे को शादी में जाना है। अच्छा, आपकी बहुत फेवरेट साड़ी है वो, तो एकदम से दे देंगी? सोचिए, दिल पे हाथ रख के बताइए मुझे, एकदम से दे देंगी? थोड़ा सा सोचेंगी ना, हाँ मेरी साड़ी है तो कभी ख़राब ना कर दे, मैं क्यों दे दूँ, मतलब मन में आता है ना, वो तो बच्चा है, उसकी उसकी अपनी जो चीज़ें हैं, उसकी तो यही छोटी सी दुनिया है, ये जो छोटी छोटी चीज़ें हैं, उसकी जो बिलोंगिंग्स हैं, उसका नहीं मन कर रहा। तो ऐसे में बजाय जब गेस्ट आए उनके सामने डांटने के ना, बहुत प्यार से अलग जब वो चले जाएं, बाद में समझाना है कि बेटा अपनी चीज़ें शेयर करनी चाहिए। अगर बच्चा बिल्कुल नहीं मान रहा तो चलो कोई बात नहीं, फिर उसके बारे में ज़िद भी नहीं करनी बहुत ज़्यादा अगर किसी चीज़ को लेकर है। बाकी उसको इस तरह से समझाना है भी आप शेयर करोगे, फिर कल को उसके घर हम जाएंगे तो वो भी अपनी चीज़ें शेयर करेगा, अच्छा लगता है ना, उसमें दिक्कत क्या है। मतलब बहुत प्यार से, जितने प्यार से हम उसको हैंडल करेंगे ना, उतना ही जल्दी और पॉजिटिव असर देखने को मिलेगा। हम ना इम्पेशेंट हो जाते हैं, हम सीधा तू तड़ाक पे आ जाएंगे या हाथ उठा देंगे सीधा, मतलब एकदम से एग्रेसिव हो जाते हैं। यही चीज़ नहीं करनी, प्यार से सिखाइए। चलो अगर नहीं मान रहा तो चलो कोई बात नहीं, उस चीज़ पर प्रेशर मत डालो, पर आप अपनी तरफ से इस तरह की चीज़ें करते रहो। जैसे शेयरिंग है, अपनी कोई चीज़ दे दी, मतलब बच्चा देख रहा है कि अच्छा ऐसे करते हैं, समझ रहे हैं आप इस बात को, पर इस चीज़ का प्रेशर कि करनी ही चाहिए और करो, ये चीज़ नहीं, बिल्कुल नहीं। अब आती है सातवीं बात, बच्चों को ये नहीं सिखाएं कि इमोशंस बाहर नहीं आने चाहिए।
इमोशंस को दबा के रखना चाहिए। जैसे कोई बात हो गई, बच्चा रो रहा है, खबरदार जो रोए, बिल्कुल चुप हो जाओ, आवाज़ नहीं आनी चाहिए मुंह से। या बच्चा बहुत खुश है, वो खेल रहा है, उछल कूद कर रहा है, चिल्ली मार रहा है, मतलब बहुत बहुत खुश है, बहुत एक्साइटेड है, तो इतना शोर क्यों मचा रहे हो, चुपचाप नहीं खेल सकते क्या, चुप रहो तुम। अच्छा, बच्चा जो है उसको ना किसी बात पे बहुत गुस्सा आ रहा है, बहुत गुस्सा आ रहा है, आवाज़ नहीं निकलनी चाहिए मुंह से, बिल्कुल चुप हो जाओ, अपने कमरे में जाके बैठ जाओ, आवाज़ निकली ना तो बहुत पीटूंगी या बहुत पीटूंगा, मतलब इस तरह से हम रिएक्ट कर जाते हैं। उसकी जो फीलिंग्स हैं उसको बाहर नहीं आने देते। देखिए, अगर हम इस तरह से करेंगे ना तो ये अंदर ही अंदर जब जमा होती रहेंगी ना ये चीज़ें, मतलब बाहर नहीं, हंस रहा है, बोल रहा है, खेल रहा है, खुश हो रहा है, रो रहा है, जब अंदर ही अंदर पाइल अप होती रहेंगी ना चीज़ें, बहुत नुकसान देती हैं बॉडी को, बहुत ज़बरदस्त। तो इमोशंस को बाहर आने दीजिए। हाँ ठीक है, आप खुल के रो लो, पर मुझे बताओ तो सही हुआ क्या, आपको गुस्सा आ रहा है, किस बात पे आ रहा है, मुझे बताओ तो पता तो लगे, तभी तो हम उसको ठीक करेंगे। बहुत आराम से, बहुत कूलली, बहुत पेशेंटली बच्चों से पूछना है, बच्चों से जानने की कोशिश करनी है कि एक्चुअल में बात हुई क्या है। भाई हम उसकी जड़ तक जाएंगे, फिर हम उसको ख़त्म करेंगे ताकि ये चीज़ें हो ना। पर अगर वो हंस बोल रहा है, अगर वो खेल रहा है, चिल्ला रहा है, तो उसको वो करने दीजिए, मतलब इमोशंस को बाहर आने दीजिए, रोकना नहीं है उसको। अब आती है आठवीं बात, बच्चों को ये ना सिखाएं कि हमेशा ही नाइस बन के रहना है। देखिए, आपको सुनने में अजीब लगा ना, अरे सब पेरेंट्स यही कहते हैं कि सबके साथ नाइस रहो, अच्छे से बिहेव करो, अच्छे से रहो ताकि सब खुश रहें, यही सिखाते हैं ना हम। देखिए, नाइस रहना अच्छी बात है, होना ही चाहिए, पर कई बार क्या होता है कि दूसरे लोग फ़ायदा उठा जाते हैं। अब जैसे कि एक मदर हैं, उन्होंने बच्चे को बोला हुआ है नाइस रहना है सबके साथ, सबकी बात माननी है, सबका कहना मानना है, नाइस रहना है ताकि सब पसंद करें, ये बोल रखा उसको। तो अब इस बात का फ़ायदा उनकी पड़ोसन उठाती है। वो क्या करती है कि जैसे मार्केट चली गई शॉपिंग के लिए, उसके दो बच्चे हैं, उनको घर पे छोड़ जाती है और उस बेटे की ड्यूटी लगा जाती है जो नाइस है <laughs> जो नाइस है, आ जाओ भाई तुम घर पे आ जाओ और मेरे बच्चों की देखभाल कर लेना, मैं एक घंटे में आ रही हूँ। बच्चा बैठा रहता है उनके घर में, क्योंकि अब उसकी ड्यूटी लग गई ना, पर वो नाइस है, मना करेगा तो अच्छा नहीं लगेगा, मम्मी भी गुस्सा करेगी, आंटी भी सोचेगी कैसा बच्चा है, तो उसका फ़ायदा उठाया जा रहा है, मिसयूज़ किया जा रहा है उसका। तो जहाँ पर लगता है कि यहाँ पे ये ठीक नहीं है, मतलब ये चीज़ मुझे ठीक नहीं लग रही, तो मना भी करना चाहिए। हर बात में यस मैन यस मैन नहीं होना, मतलब इतना अच्छा होना भी अच्छा नहीं है, ये सिखाना है। भाई जो चीज़ आपको अच्छी नहीं लग रही तो उसके लिए बोलना ज़रूर है। जैसे कोई पड़ोस के अंकल है, वो आके बैठ गए और जानबूझ के बच्चे को टच करे जा रहे हैं, ये नहीं पसंद उसको, नहीं अच्छा लगता उसको, तो उठ जाए वहाँ से, बोल दे।
कुछ भी एक्सक्यूज़ लगा के मुझे जाना है, मुझे काम है, या आप ऐसे क्यों कर रहे हो, मतलब बोल दे। ये चीज़ें सिखानी है बच्चों को भी, हमेशा नाइस नहीं रहना, उसका कई बार गलत फ़ायदा भी उठा लिया जाता है। इसलिए अब आती है नौवीं बात, बच्चे को ये नहीं सिखाना कि सभी बड़े लोग, भी जितने भी बड़े लोग होते हैं सभी सही होते हैं, सभी ट्रस्टवर्दी होते हैं। बच्चे को ये सिखाना है कि जैसे हम स्ट्रेंजर से आ, मतलब एकदम से विश्वास नहीं कर सकते, किसी अनजान आदमी पर एकदम से विश्वास नहीं कर सकते, ऐसे ही अपनों पर भी आंख मूंद के भरोसा नहीं करना। मतलब ये नहीं है कि हाँ ये तो अपने यहाँ कोई दिक्कत नहीं है, ये तो अपने घर के हैं, ये तो अंकल हैं, ये तो पड़ोसी हैं, तो इसलिए जो ये कह रहे हैं हम वो कर दें। आंख मूंद कर विश्वास नहीं करना। जैसे हम स्ट्रेंजर्स पे नहीं करते ना, ऐसे ही नहीं करना। हाँ, पर कई बार कोई इमरजेंसी हो, कुछ ऐसी सिचुएशन हो जाए, तो जैसे हम पुलिस की मदद ले सकते हैं, या हम स्कूल में हैं तो हम टीचर की हेल्प ले सकते हैं। अभी कुछ ऐसी बात हो गई तो हम टीचर से बात कर सकते हैं कि ऐसी ऐसी बात हुई है। क्लियर? अब आती है दसवीं बात। कुछ बातें ऐसी होती हैं कि हम उनको सिखा रहे हैं, है ना। कुछ बातें ऐसी होती हैं कि वो इनडायरेक्ट वे में सीख रहे हैं, मतलब हम उनको सिखा नहीं रहे पर हमारे एक्शंस ऐसे हैं कि वो हमें देखकर वो सीख रहे हैं। मैंने आपको बोला ना स्टार्टिंग में कि उनका मन स्पंज की तरह होता है, मतलब चीज़ों को वो ऑब्जर्व करके ना और उनको अपने अंदर उतार लेते हैं, मतलब देखते रहेंगे और उसको अपने अंदर उतार लेंगे, चाहे वो चीज़ें कैसी हों। अब अगर वो नेगेटिव है, अब जैसे कि फ़ोन आता है घर पे, मदर ने फ़ोन उठाया, बात कर रहे हैं कि भाई मुन्नू के पापा से बात करनी है। अच्छा, मुन्नू के पापा बैठ के आलू की परांठी खा रहे हैं गरम गरम, बोलते बोलते मैं नहीं हूँ। अच्छा जी, मुन्नू के पापा तो गए हुए हैं मार्केट, वो तो घर ही नहीं है, और फ़ोन रख दिया। बच्चे ने क्या देखा कि झूठ बोल रहे हैं और बहुत प्यार से बहुत आराम से बोल रहे हैं, तो वो समझ गया झूठ बोल लेना चाहिए, कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा, जैसे घर में मेड सर्वेंट है, है ना, उससे बहुत रूडली, बहुत मिसबिहेव कर रहे हैं, बहुत बदतमीजी से बात कर रहे हैं, तो वो समझ रहा है, वो देख रहा है भाई बच्चे को इसमें डायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट नहीं है, पर मदर किससे बात कर रही है, मेड सर्वेंट से, कैसे बात कर रही है, बहुत रूडली, बहुत मिसबिहेव कर रही है, बदतमीजी से, गुस्से से बात कर रही है। वो देख रहा है कि ये जो नौकर लोग होते हैं, ये जो माई है, इनसे तो ऐसे ही बात करनी चाहिए। या घर में कोई गेस्ट आ गए, जैसे एक आंटी आई, बहुत मोटी हैं, और उनके जाने के बाद मम्मी खूब हंस रही है, देखो कैसे बैठी थी, देखो कितनी मोटी है, हे भगवान पता नहीं कितना खाती है। बच्चा ये देख रहा है, बच्चा ये सुन रहा है कि कैसे मजाक उड़ाया जाता है। ये चीज़ें सब देख सुन रहे हैं ना वो। या जैसे कोई बात हो गई, गलती किसी और की और पेरेंट्स ने क्या किया, ब्लेम किसी और पे लगा दिया। मतलब इस तरह की छोटी मोटी चीज़ें घर में चलती रहती हैं, होती रहती हैं, हर घर में छोटी मोटी चीज़ें होती रहती हैं, पर इनडायरेक्ट वे में हम बच्चों को वो सिखा रहे हैं।
डायरेक्ट नहीं सिखा रहे कि चलो तुम झूठ बोल दो या तुम भी हंसो, ऐसा कुछ नहीं कह रहे, वो खुद हंस रहे हैं। तो बच्चे देख रहे हैं कि अच्छा ऐसा होता है तो ऐसा ही होता होगा, तो वो भी उस चीज़ को फॉलो करना शुरू कर देते हैं। भाई पेरेंट्स उनके लिए रोल मॉडल होते हैं ना, और क्या सिखा रहे हैं हम, किस तरह से सिखा रहे हैं, गलत हो गया ना, बस यही नहीं करना। तो देखिए ये तो थी कुछ बातें। अगर हम चाहते हैं कि हमारे बच्चों का फ्यूचर बहुत बेहतर हो, बहुत बेहतर हो, तो हमें इन बातों को लेकर बहुत बहुत और बहुत ज़्यादा केयरफुल रहने की ज़रूरत है। वैसे आप बताएं आप क्या सोचते हैं, आपके कमेंट्स का मुझे इंतज़ार रहेगा। और हाँ, अगर आपने मेरा ये यूट्यूब वाला चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिएगा, और इसमें एक जो बेल का बटन है ना, ये भी दबा दीजिएगा, ताकि जब भी जैसे ही मैं कोई वीडियो अपलोड करती हूँ आपके पास नोटिफिकेशन या मैसेज आ जाए। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी, आपको लग रहा है कि हाँ किसी और के काम भी आ सकती है, तो प्लीज़ आप इसको शेयर भी ज़रूर कर लीजिएगा। ठीक, बाय।